नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Chandan Poddar और बात करते हैं आज की top business news की। सबसे पहले Birla Group ने अपना एक प्रपोजल रखा है गवर्नमेंट के आगे कि वो वोडाफोन आइडिया के अंदर जो उनका 27% स्टेक है वो उसको गिव अप करने के लिए तैयार हैं। किसी भी गवर्नमेंट को, किसी भी गवर्नमेंट को मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को या किसी भी डोमेस्टिक फाइनेंशियल एंटिटी को। तो बेसिकली जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं कुमार मंगलम बिरला, उनका ऐसा कहना है कि जो हमारे कस्टमर्स हैं उनके ऊपर किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम ना आए, उनको रेगुलर सर्विसेज मिलती रहें, तो ये ज़रूरी हो गया है कि गवर्नमेंट जो है वोडाफोन आइडिया को अगर टेक ओवर करना चाहती है तो कर ले, अदरवाइज़ अगर वो उसे टेक ओवर नहीं करना चाहती तो किसी भी तरीके से कोई ना कोई हेल्प जो है वोडाफोन आइडिया को प्रोवाइड करनी चाहिए। मैं बताना चाहूँगा कि लगभग जो डेट है वो 1.8 ट्रिलियन का वोडाफोन आइडिया के ऊपर है, मतलब 1,80,000 करोड़ रुपए के आसपास जो है, और इसकी नेटवर्थ कंपनी की जो है नेगेटिव हो चुकी है। वोडाफोन और आइडिया जो है मर्ज हुए थे अगस्त 2018 के अंदर और उसके बाद ये वोडाफोन आइडिया बना जिसको आप आज वीआई के नाम से जो है जानते हैं। लास्ट सितंबर में जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं वीआईएल के, that is Vodafone Idea limited के, उन्होंने एक प्रपोजल बनाया था कि 25,000 करोड़ पे वो रेज करेंगे, बट इन्वेस्टर्स जो हैं वो फंड देने से कहीं ना कहीं पीछे हट रहे हैं। इवन गवर्नमेंट ने भी अभी कुछ हफ्ते पहले 15,000 करोड़ रुपए की जो इन्वेस्टमेंट थी एफडीआई के थ्रू अप्रूव कर दी थी, लेकिन इन्वेस्टर्स जो है अब इंटरेस्टेड नहीं दिख रहे हैं क्योंकि कंपनी का जो रिवाइवल है वो बहुत मुश्किल दिख रहा है। तो जब तक गवर्नमेंट जो है आकर इंटरफेयर नहीं करती है, गवर्नमेंट किसी भी तरीके से सपोर्ट प्रोवाइड नहीं करती है, ऑब्वियसली कोई प्राइवेट इन्वेस्टर्स भी किसी भी तरीके का कोई इंटरेस्ट नहीं लेंगे। तो let's see future क्या होता है, लेकिन येस ऑब्वियसली कंपनी को सर्वाइव करने के लिए अब कहीं ना कहीं गवर्नमेंट सपोर्ट की ज़रूरत हो गई है और मेरे हिसाब से यहाँ पर जो है गवर्नमेंट को कुछ फाइनेंशियल हेल्प जो है कंपनी को प्रोवाइड करनी चाहिए by taking the equity stake. Otherwise जो एक सबसे बड़ी सिचुएशन होगी इंडियन टेलीकॉम इंडस्ट्री की कि वहाँ सिर्फ डुलोपोली हो जाएगी, एक जियो रह जाएगा और एयरटेल अगर वोडाफोन आइडिया जो है निकल जाते हैं, अनडाउटेडली उनके प्रॉफिट्स तो बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे, लेकिन इससे जो है इंडियन कस्टमर को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। और वेरियस सर्वे भी पीछे आए थे, जैसे डच बैंक का सर्वे आया था, उसमें भी यही कहा गया था कि इस वोडाफोन आइडिया को जो है गवर्नमेंट को टेक ओवर कर लेना चाहिए। नेक्स्ट न्यूज आई IRCTC और भेल से। एक्चुअली मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने जो अभी बिड मंगाई थी कि ट्वेंटी नाइन पेयर ऑफ ट्रेन्स को रन करने के लिए फोर्टी मॉडर्न रेक्स, मतलब मॉडर्न रेक्स क्या है बेसिकली जो मॉडर्न ट्रेनें होती हैं उनको मॉडर्न रेक्स बोल दिया जाता है। तो बेसिकली ट्वेल्व सेगमेंट्स डिज़ाइन किए गए थे कि आप ट्वेल्व क्लस्टर्स आप जिसको बोल सकते हैं। क्लस्टर्स क्या है कि हाँ आप एक क्लस्टर के अंदर पर्टिकुलर रूट्स रख दिए गए कि ये तीन रूट होंगे, अगले क्लस्टर में कुछ रूट्स होंगे, तो ऐसे ट्वेल्व क्लस्टर्स जो है रख दिए गए। लेकिन प्राइवेट सेक्टर ने सिर्फ तीन के अंदर ही अपना रिस्पॉन्स दिखाया। ऑब्वियसली वो प्रॉफिटेबल रूट्स होंगे उसी के अंदर इंटरेस्ट दिखाया जाएगा, जो नाइन अनप्रॉफिटेबल रूट्स होंगे उसके अंदर जो है प्राइवेट सेक्टर ने किसी भी तरीके से कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया। सिर्फ प्राइवेट सेक्टर नहीं, ये ओपन फॉर ऑल था, कोई भी इसके अंदर बिड लगा सकता था।
तो यहाँ पर जो है Indian railway catering and tourism corporation और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स, इनके बीच में बातें चल रही हैं कि ये प्राइवेट ट्रेन्स रन कर सकते हैं, जिसमें जो भेल है that is Bharat heavy electricals जो है वो जो है पैसा लगाएगा और IRCTC जो है ऑपरेशनल इश्यूज देखेगा। लेकिन मेरे को ऑल टुगेदर ये जो प्राइवेट ट्रेन्स का कॉन्सेप्ट है, पर्सनली ऐसा लगता है कि कहीं ये वैसा 1991 जैसा ही कुछ होना हो जाए कि जहाँ पर हमने क्या किया कि लॉस मेकिंग ऑर्गेनाइजेशंस तो गवर्नमेंट पे रह गई थी और प्रॉफिट मेकिंग सारी जो है वो प्राइवेटाइज हो गई थी। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई अगर रूट्स को प्राइवेटाइज कर रहे हैं तो लॉस प्लस प्रॉफिट दोनों हो, कंबाइंड गवर्नमेंट कंडीशन रखते हैं, भाई लेना है तो सब लो, नहीं तो ये नहीं है कि प्रॉफिट वाला मिलेगा वो नहीं मिलेगा। और इसके लिए कहीं ना कहीं जो है करप्शन नहीं होना चाहिए, ब्यूरोक्रेसी जो है वो एकदम तरीके से काम करे, तभी ये सब चीज़ें जो पॉसिबल है। अदरवाइज अगेन फिर इंडिया को झटका ही लगे और प्राइवेट सेक्टर को फ़ायदा ही देखने को मिलेगा। इसके बाद पॉलिसी बाजार जो है उसने 6000 करोड़ रुपए के आईपीओ के लिए पेपर फाइल कर दिए। काफ़ी लोगों ने कमेंट सेक्शन में लिखा था आईपीओ का मतलब क्या होता है, तो IPO is initial public offer. जब कोई भी कंपनी फर्स्ट टाइम पब्लिक से पैसे रेज करती है और वो अपने आप को लिस्ट करना चाहती है शेयर मार्केट में, तो जो वो शेयर्स इशू करती है उसको हम सिंपली आप कह दीजिए कि आईपीओ कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ आई एविएशन सेक्टर के लिए अच्छी news, 75% of pre Covid levels August एक को उसने हिट कर दिया। काफ़ी एयरलाइन एग्जीक्यूटिव्स का, सीईओज का, टॉप ऑफिशियल्स का ये कहना है कि गवर्नमेंट ने जो कैपिंग लगा रखी है आ, कि इससे ज़्यादा फेयर चार्ज नहीं कर सकते और 65% कैपेसिटी पे इस समय एयरप्लेन ऑपरेट हो सकता है कोई मैक्सिमम, तो कहीं ना कहीं जो है ये हर्डल क्रिएट कर रहा है ग्रोथ अचीव करने में, वो इसे गवर्नमेंट को स्टेप बाय स्टेप फेजेस में जो है वापस लेना चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये कोई परमानेंट नहीं है। आ, कोरोना का जो वायरस है जो है वो अब थर्ड वेव वर्ल्ड वाइड हमें देखने को मिल रही है। अगर आप बात करें सिडनी में छः हफ्ते का लॉकडाउन लगा दिया गया, सिडनी ऑस्ट्रेलिया में, मतलब सबको पता ही होना चाहिए वो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, और वहाँ पे इवन मिलिट्री को जो है रोड्स पे उतार दिया गया है कि भाई स्ट्रिक्ट लॉकडाउन लगा रहे। इवन आप बात करें यूएसए की तो वहाँ 80,000 केसेस पर डे की जो है वो एवरेज देखने को हमें मिल रही है। इवन यूएई ने जो है तीन साल से ऊपर के बच्चों के लिए जो शॉट्स हैं वैक्सीन के वो अप्रूव कर दिए हैं। इससे पहले हांगकांग और सिंगापुर ऐसा ऑलरेडी कर चुके हैं कि बच्चों को वैक्सीन लगनी वहाँ शुरू हो चुकी है। चाइना के अंदर डेल्टा वेरिएंट बहुत तेज़ी से फैलता जा रहा है, तो थर्ड वेव वर्ल्ड वाइड देखने को मिल रही है। लेकिन हाँ, सिर्फ ये एक अच्छी न्यूज़ आ रही है कि जिनको वैक्सीन लग गई है उनके हॉस्पिटल चांसेस जाने के चांसेस कम हो रहे हैं और मैक्सिमम केसेस जो आ रहे हैं वो अनवैक्सीनेटेड लोगों के अंदर देखने को मिल रहे हैं। इवन जापान जो है वो बूस्टर शॉट नेक्स्ट ईयर तक अप्रूव कर सकता है। बूस्टर शॉट क्या होता है कि अगर किसी को ऑलरेडी वैक्सीन लगी हुई है और एंटीबॉडीज़ एक टाइम तक ही बनते हैं, तो एंटीबॉडीज़ बनने बंद हो गए तो एक बूस्टर शॉट लगाया जाता है ताकि दोबारा से जो है एंटीबॉडीज़ बनने शुरू हो जाए। बट उस ओवरऑल उसमें न्यूज़ ये आ रही है कि कोवैक्सीन जो है वो डेल्टा वेरिएंट पे काफ़ी कामयाब साबित हो रही है और इंडिया जो है अभी कहीं ना कहीं वो थर्ड वेव से बचा हुआ है। लेकिन यस, जिस हिसाब से चीज़ें चल रही हैं अभी जो बिडेन के जो एक डॉक्टर हैं जो उनके मेन कंसल्टेंट हैं, उन्होंने कहा कि जिस हिसाब से चीज़ें चल रही हैं ये तीसरी या तीसरी लहर भी हमें देखने को मिल सकती है। तो देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन ये कोविड को हमें अपने लाइफ का पार्ट बना के अब उस तरीके से ही चीज़ों को आगे बढ़ाने की ज़रूरत हो गई है और अगर ऐसा रहता है तो बहुत ड्रास्टिकली 2025 तक चीज़ें जो है ऑब्वियसली चेंज होंगी। उसके बाद टोक्यो ओलंपिक्स को लेके अपडेट आपको देना चाहूँगा। चाइना जो है नंबर वन पोजीशन पे मेंटेन है, सिक्सटी टू मेडल्स जो है अभी तक वो जीत चुका है, twenty nine gold, seventeen silver, sixteen bronze. India की बात करें तो हमने इस साल 120 एथलीट्स अपने भेजे हैं, 85 मेडल इवेंट्स के अंदर उन्हें पार्टिसिपेट करना है और अभी तक इंडिया जो है सिर्फ एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल ही ले पाया है। चलिए नेक्स्ट जो आई न्यूज़ वो आई ऑयल प्राइसेस को लेके। ऑयल प्राइसेस जो हैं वो नीचे की तरफ आए हैं। उसके पीछे एक कारण तो पहले ही आ गया था कि जो ओपेक कंट्रीज हैं जो कि ऑयल का प्रोडक्शन करती हैं, मेजॉरिटी क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन करती हैं, उन्होंने आपस में कंसेंट बना ली थी कि अगस्त से वो जो है प्रोडक्शन बूस्ट अप करेंगे और जब भी प्रोडक्शन बूस्ट होगा, सप्लाई बूस्ट होगी, तो कहीं ना कहीं जो है आप देखेंगे कि प्राइसेस नीचे होंगे। ये चीज न्यूज़ हमने पहले भी डिस्कस की थी कि अगस्त में कहीं ना कहीं ऑयल प्राइसेस कम हो सकते हैं। लेकिन सेकंड रीजन ये रहा कि जो चाइना है वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट जो है ऑयल का कंज्यूमर है और वहाँ पर जो है इकोनॉमी वीक होने के सिग्नल आए हैं, प्राइवेट सर्वे किए गए, इवन गवर्नमेंट सर्वे के अंदर भी ये पाया गया कि जो वहाँ की एमएसएमई सेक्टर्स हैं, स्मॉल मैन्युफैक्चरर्स हैं और आपका एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट्स हैं, उनका जो प्रोडक्शन है वो डाउन हो रहा है, जिसकी वजह से माना जा रहा है कि चाइना में आने वाले टाइम में जो कंजम्पशन है ऑयल का वो कम होगा और सेकंड जो है सप्लाई बढ़ने वाली, तो इस वजह से इन सेंटीमेंट्स की वजह से ऑयल के प्राइसेस नीचे आते हुए दिख रहे हैं। तो ये थी आज की top business news. कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में और ये पीपीटी आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। जय श्री श्याम।